दोस्तों ऐसी बड़ी संख्या का HCF कैसे निकालें, जहां पर एक तो आप देखिए छोटा सा Number, एक बहुत बड़ा Number है, इसको यदि आप प्राइम Factorization मेथड से निकालेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि इसके प्राइम फैक्टर ज़्यादा आएंगे। तो यहाँ पर हम प्राइम फैक्टर, Factorization मेथड से भी निकालते हैं और अपने डिवीजन मेथड दोनों से यहाँ पर HCF निकालेंगे। तो ये दोनों बहुत ही अच्छे तरीके हैं, तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखो। देखिए इसके प्राइम फैक्टर करते हैं। प्राइम फैक्टर का मतलब क्या है, इसको Prime number से डिवाइड करना। ये मैंने Prime number लिख रखे हैं, यहाँ पे इनके भाग देने के कुछ नियम भी लिख रखे हैं। देखिए दो से वह संख्या पूर्णतः विभाजित होगी जिसका यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक आपका जीरो दो चार छः आठ में से कोई एक हो। तो देखिए इसका छः है यानी टू से कंप्लीट डिवाइड होगा। टू का डिवाइड किया तो आपका कितने टाइम गया इसमें, नाइन टाइम गया, यहाँ पे एट टाइम गया। अगेन टू का डिवाइड किया तो यहाँ पे फोर टाइम गया, यहाँ पे नाइन टाइम गया। अब देखो आपका टू से डिवाइड नहीं हो रहा है तो थ्री से भी नहीं हो रहा है, फाइव से भी नहीं हो रहा है, लेकिन सेवन से होगा। ठीक है, सेवन से डिवाइड किया तो यहाँ पर आपका कितना सेवन टाइम गया और ये सेवन सेवन से वन टाइम डिवाइड हो गया। इसके प्राइम फैक्टर आ गए। अब हम बात कर लेते हैं अपने इस प्यारे भाई की। तो इससे बात की मैंने और इसको यहाँ बुलाया नीचे। इसको देखिए टू से डिवाइड किया तो यहाँ पर, या आप ऐसा कर ऐसा भी कर सकते हैं कि इसके जो मल्टीप्लाई में ज़ीरो है इसको आप मल्टीप्लाई टेन कर दो और फिर है जो यहाँ पे इसके फैक्टर करके जो फैक्टर आएगा उनका जो मल्टीप्लिकेशन आएगा उनके साथ मल्टीप्लाई टेन लिख देंगे। टेन के फैक्टर क्या होता है, टू मल्टीप्लाई फाइव होते हैं, तो यहाँ पे आपके स्टेप कम हो जाएंगे। ठीक है, ओके। तो चलिए हम इसको केवल इतने छोटे Number को डील करते हैं फिर। तो यहाँ पे वन टाइम चला गया, अगेन देखो नाइन टाइम चला गया, वन टाइम चला गया, वन टाइम चला गया। अब ध्यान से देखो ये आपका किससे डिवाइड होगा। यदि हम थ्री की बात करें तो थ्री का डिवाइड होने का क्या नियम है, इन सब का सम करें तो वो आपका थ्री से कंप्लीट डिवाइड होना चाहिए। तो टेन इलेवन ट्वेल्व यानी थ्री से आपका कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा। थ्री से डिवाइड करते हैं तो कितना सिक्स टाइम आ गया, उसके बाद थ्री टाइम आ गया, उसके बाद आपका सेवन टाइम आ गया। अगेन देखो अब ये आपका थ्री से तो डिवाइड नहीं होगा, तो हम चेक करते हैं किससे डिवाइड होगा। स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि सेवन से डिवाइड होगा। कितने टाइम, नाइन टाइम और वन टाइम।
ठीक है, अब इसको अगेन ध्यान से देखें हम तो ये अगेन आपका सेवन से डिवाइड हो रहा है, कितने टाइम, वन टाइम और थ्री टाइम, और वन थ्री आपका अगेन किससे डिवाइड होगा, वन थ्री से डिवाइड होगा क्योंकि एक Prime number है। तो इसके फैक्टर क्या आ गए देखिए वन नाइन सिक्स के, यहाँ पे इनका मल्टीप्लाई कर दो, two multiply two multiply seven multiply seven. अब इसके देखो आपको लिखने हैं 38220, तो इसके फैक्टर लिख दो जो आए हैं उनको मल्टीप्लाई में लिख दो, और फिर इनके साथ जो टेन के फैक्टर होते हैं टू मल्टीप्लाई उनको लिख देना है, तो आपके इसके जो फैक्टर आ जाएंगे। देखिए three multi two multiply three seven two time आया हुआ है, उसके बाद वन थ्री आया हुआ है, आगे क्या है टू मल्टीप्लाई फाइव है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे आपको क्या चाहिए, HCF चाहिए। HCF का मतलब क्या होता है, दोनों के कॉमन फैक्टर का मल्टीप्लिकेशन। सी का मतलब, सी एफ का मतलब क्या है, कॉमन फैक्टर। तो देखिए कॉमन फैक्टर यहाँ पे लेते हैं, ऐसा फैक्टर जो कि दोनों में हो। उसके बाद देखो अगेन टू यहाँ है, यहाँ है, उसके बाद अगेन देखो सेवन यहाँ है, यहाँ भी है, सेवन यहाँ है, यहाँ भी है। उसके अलावा उसके अलावा आपको कोई भी कॉमन फैक्टर दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि इसके फैक्टर ख़त्म हो गए, तो अब इसके कोई भी है तो वो इसमें नहीं है, डायरेक्ट दिखाई दे रहा है। तो आपका इनका मल्टीप्लिकेशन कितना आ गया, देखिए ये आ जाता है उनपचास, ये आ जाता है चार, उनपचास को हम देखिए चार से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना छत्तीस, सोलह तीन उन्नीस, कितना एक सौ छियानवे आ गया। और तो डायरेक्ट दिखाई दे रहा है कि इनका मल्टीप्लिकेशन क्या है आपका एक सौ छियानवे है। ये आ गया आपका HCF किसके द्वारा, प्राइम Factorization के द्वारा। अब जो डिवीजन मेथड है उसको हम फिर अन्य वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद। आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, छोटी सी रिक्वेस्ट है। KclAcademy by Surendra Khilery.